जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल MADHAV KI PATHSHALA में। और दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि पहले हम जो सीरीज़ लेकर आए थे रेलवे छप्पड़ फाड़ सीरीज़, जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे और जिसमें मैंने आपको बताए थे तीस क्वेश्चन, और उसी का जो आगे का नेक्स्ट पार्ट है जो कि आज हम आपको बताने वाले हैं, जो रेलवे के जो एग्ज़ाम है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और आज हमारे क्वेश्चन जो हैं चालीस क्वेश्चन हैं, और जिन लोगों ने वीडियो देखी है तो उस वीडियो को जो है बहुत ही हेल्पफुल रही होगी, और जिन लोगों ने नहीं देखी है तो मैं उस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, ठीक है। तो आज की जो वीडियो हमारी बहुत हेल्पफुल होने वाली है और बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है। और हम आज देखेंगे चालीस क्वेश्चन जो कि रेलवे से संबंधित हैं और रेलवे के किसी न किसी एग्ज़ाम में आए हुए हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने टॉपिक पर। और देखिए हमारा जो आज का पहला जो क्वेश्चन है, ठीक है, तो देश में पहली बुलेट ट्रेन किसके मध्य चलाई जाएगी, ठीक है, तो ये मुंबई व अहमदाबाद के बीच चलाई जाएगी। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में रेल लाइन सबसे अधिक हैं? तो इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य में जो रेलवे लाइन सबसे अधिक हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, पैलेस ऑन व्हील्स की तर्ज पर नई रेलगाड़ी डेक्कन ओडिसी का परिचालन किस राज्य में हो रहा है? तो इसका जो आंसर है महाराष्ट्र है। और जो पैलेस ऑन व्हीकल्स व्हील्स की तर्ज पर जो नई रेलगाड़ी चलाई जाएगी इसका नाम होगा डेक्कन ओडिसी, ठीक है। तो ये महाराष्ट्र में चलाई जाएगी। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है यह है, कोंकण रेल मार्ग किस पर्वत श्रृंखला से होकर गुजरता है? तो इसका आंसर है पश्चिमी घाट जो है वहाँ से कोंकण रेल मार्ग जो है गुजरता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत में किस रेलवे जोन की लंबाई सबसे अधिक है? तो उसका आंसर है उत्तर रेलवे। उत्तर रेलवे जो जोन है उसकी लंबाई जो है सबसे अधिक है भारत में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारत में कितने प्रकार के रेल रेल मार्ग हैं? तो ये तीन प्रकार के रेल मार्ग हैं, ठीक है। और नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारतीय रेल बजट को सामान्य बजट से कब अलग किया गया? जो भारतीय रेल बजट था उसको सामान्य जो बजट होता है उससे कब अलग किया गया? तो ये उन्नीस सौ चौबीस में किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों मैं जो क्वेश्चन है जल्दी इसलिए कर रहा हूँ तो क्योंकि आज जो क्वेश्चन है चालीस हैं और वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैं जो क्वेश्चन है जल्दी लेकर आ रहा हूँ। और बस आप लोगों से कहना है कि जो भी इस वीडियो को देखें तो विदाउट स्किप के देखें ताकि आप चीज़ों को अच्छे से समझ सकें और जो भी क्वेश्चन है उनको अच्छे से कवर कर सकें, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, रेलवे द्वारा रेडियो आधारित सिग्नल डिजाइन परियोजना की शुरुआत किस वर्ष कानपुर से की गई? ठीक है, तो रेडियो के जो आधारित सिग्नल डिजाइन जो परियोजना है तो कानपुर से जो उसकी शुरुआत की गई थी वो किस वर्ष की गई थी? तो ये जो वर्ष था 2015, इसका आंसर है 2015। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे पुराना भाप इंजन जो अभी भी चालू हालत में है तो वो कौन सा है? तो उसका नाम है फेरी क्वीन, ठीक है, जो कि भारत में है। ठीक, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें कोई भी रेलवे लाइन नहीं है? तो उसका आंसर है मेघालय। मेघालय का ऐसा राज्य जिसमें कोई रेलवे लाइन नहीं है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारत और बांग्लादेश के बीच चलने वाली रेल कौन सी है? तो ये तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, सभी को पता होगा। इसका जो आंसर है मैत्री एक्सप्रेस है। ठीक है, और हमारा जो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है, सबसे लंबी रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ है? ठीक है, तो सबसे जो सबसे जो लंबा प्लेटफॉर्म है वो गोरखपुर में है और जिसकी लंबाई जो है जो है एक हज़ार तीन सौ छियासठ पॉइंट तैंतीस मीटर इसकी लंबाई है। ये जो है सबसे लंबा रेल मार्ग है, सॉरी प्लेटफॉर्म है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का भारत की सबसे लंबी रेलवे टनल कौन सी है? तो इसका आंसर है पीर पंजाल, जो कि बेनिहल रेलवे टनल है और जिसकी लंबाई जो है ग्यारह पॉइंट टू वन फाइव, ठीक है, ग्यारह पॉइंट दो एक पाँच किलोमीटर है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, जीवन रेखा एक्सप्रेस और जिसको हम कहते हैं लाइफ लाइन एक्सप्रेस किस वर्ष आरंभ हुई? तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में आरंभ हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारत में चलने वाली पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन कौन सी है? तो इसका नाम है डेक्कन क्वीन, जो कि 13 फरवरी 1925 को बॉम्बे बीटी और कुर्ला के बीच चली थी। ठीक है, ये जो है पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन थी जो कि डेक्कन क्वीन नाम से है। ठीक है, और यहाँ पे डेट दी हुई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत की प्रथम रेलगाड़ी द्वारा कितनी दूरी तय की गई? जो भारत की पहली रेलगाड़ी थी और वो जो है कितनी दूरी तय करके चली थी? तो इसका आंसर है चौंतीस किलोमीटर, और जो कि चली थी मुंबई और थाने के मध्य। ठीक है, और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रेल सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ कहाँ है? ठीक है, रेल सेवा आयोग का मुख्यालय है जो कहाँ कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर है इलाहाबाद, मुंबई, कोलकाता, भोपाल और चेन्नई। तो आप कह सकते हैं कि इसका जो मुख्यालय है पांच जगह है, इलाहाबाद, मुंबई, कोलकाता, भोपाल और चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत में प्रथम विद्युत रेल कब चली? ठीक है, तो जो बिजली वाली अगर हम इसके अगर जैसे भाषा अपनी शुद्ध भाषा में बात करते हैं अगर, तो इसको कहते हैं कि बिजली की जो लाइन है उसको कब चली थी? तो इसका जो आंसर है 1925 में। ये प्रथम जो है विद्युत रेल चली थी 1955 में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है सोलह सोलह अप्रैल। और ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, देखिए, ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? तो इसका जो आंसर है 1.676 मीटर, ठीक है। तो जो रेलवे लाइन की जो दूरी होती है आपस में, तो उनकी जो इसमें जो ट्रैक होता है उसकी जो पटरी से पटरी की दूरी होती है वो 1.676 मीटर होती है। नेक्स्ट हमारा आंसर क्वेश्चन है, भारत में सबसे तेज़ चलने वाली गाड़ी कौन सी है? तो ये है शताब्दी एक्सप्रेस, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारत में भूमिगत मेट्रो रेलवे का शुभारंभ कब और कहाँ हुआ? ठीक है, तो इसका आंसर है उन्नीस सौ चौरासी पिचासी में, और जो कि जगह का अगर बात करते हैं तो ये कोलकाता में हुआ था, ठीक है। जो भूमिगत, जो भूमि ज़मीन के अंदर जो मेट्रो रेलवे थी उसका शुभारंभ उन्नीस सौ चौरासी पिचासी में कोलकाता में हुआ था। अगला हमारा जो क्वेश्चन है, भारतीय रेल में तृतीय श्रेणी किस वर्ष समाप्त कर दी गई? जो तृतीय श्रेणी जो भारतीय रेल है उसको जो कब समाप्त किया गया था? तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर में, इसका आंसर है उन्नीस सौ चौहत्तर में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, देखिए हुसैनी वाला, ठीक है, और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के दक्षिण के अंतिम बिंदु पर कौन सी रेलवे स्टेशन है? भारत का जो दक्षिण हिस्सा है उसके अंतिम बिंदु पर कौन सा रेलवे स्टेशन है? तो यह है कन्याकुमारी, ठीक है। कन्याकुमारी जो है बिल्कुल लास्ट स्टेशन है। और नेक्स्ट हमारा है, भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? तो ये अठारह सौ तिरपन में हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय रेल का भारतीय रेल का व्हील एंड एक्सल प्लांट कहाँ है? जो व्हील और जो एक्सल बनता है रेल का, तो उसका जो प्लांट कहाँ है? तो ये है बेंगलोर में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, रेल इंजन का आविष्कारक कौन है? तो इसका आविष्कारक जो है जॉर्ज स्टीफेंसन है। और ये ये क्वेश्चन जो है ये तो बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है और ये आप कक्षा पाँच में ही आपको कक्षा चार पाँच की बुक में आपको देखने को ये मिल जाएगा। लेकिन कभी-कभी एग्जाम में क्या होता है, क्वेश्चन पूछ लेता है, तो इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे में सबसे अधिक लंबाई किस जोन की है? और जो भारत में जो जोन है सत्रह जोन है और शायद अब अठारह हो गए हैं। और जो जितने भी जोन हैं मैं उन पे एक अलग से टॉपिक बना दूंगा कि कौन सा जोन कहाँ पर है और वो कर किस सन में जो है जोन बना था। तो ये जो सत्रह अठारह जो जोन है उनकी मैं एक अलग से टॉपिक आपको बना करके दे दूंगा, अगर आप लोग चाहते हैं और आप लोग ये जो है कमेंट बॉक्स में आप हमको बता जी बता दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय रेल का सर्वाधिक रेलगाड़ी चलने वाला रेलवे स्टेशन कौन सा है? जो भारतीय रेलवे है तो जहाँ ऐसी जगह कौन सी है जहाँ पे सर्वाधिक रेलगाड़ियाँ चलाई जाती हैं? तो जो उसका आंसर है कानपुर में है और प्रतिदिन लगभग तीन सौ गाड़ियाँ जो है वहाँ से चलती हैं और सबसे अधिक जो है अड़तालीस डायमंड रेल क्रॉसिंग है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे का रेल लाइन की लंबाई की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान है? तो जो भारतीय रेलवे का जो रेल लाइन की लंबाई में जो स्थान है वो चौथा स्थान है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? रेलवे का जो स्टाफ कॉलेज है वो कहाँ स्थित है? तो इसका जो आंसर है वो है बड़ौदा में। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे का संग्रहालय या फिर इसे कहते हैं भारतीय रेलवे का म्यूजियम कहाँ स्थित है? तो यह है चाणक्यपुरी, नई दिल्ली में। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय रेल का स्लोगन क्या है? जो भारतीय रेल है उसका स्लोगन क्या है? स्लोगन क्या है? तो यह है राष्ट्र की जीवन रेखा, और इसको अगर इंग्लिश में हम कहते हैं तो life line of the nation, और ये जो भारतीय रेल का स्लोगन है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट, ठीक है, किन्होंने प्रस्तुत किया था? जो स्वतंत्र भारत था, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, तो जो पहला रेल बजट था वो किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो इसका जो आंसर है जॉन मथाई, और ये जो सन थी नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में इसको प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे में सबसे बड़ी आय का माध्यम क्या है? भारतीय रेलवे में सबसे बड़ी आय का माध्यम क्या है? तो जो भारतीय रेलवे जो चलती हैं तो उनमें जो सबसे ज़्यादा हमको आय प्राप्त होती है वो किस माध्यम से होती है? तो इसका जो माध्यम है माल भाड़ा, जो कि जो माल इधर से उधर जो कोई भी सामान होता है, ट्रांसपोर्ट जिसको कहते हैं, तो वो ट्रांसपोर्ट के जरिए सबसे ज़्यादा जो है आय का माध्यम है भारतीय रेलवे में। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के सबसे लंबी रेलगाड़ी कौन सी? भारत की सबसे लंबी रेलगाड़ी जो है प्रयागराज एक्सप्रेस है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारत में सबसे छोटी रेलवे दूरी है। ठीक है, भारत में सबसे छोटी रेलवे दूरी है तो नागपुर से अजनी जो है तीन किलोमीटर, ये सबसे जो है कम दूरी वाला रेलवे स्टेशन है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, भारत का सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशन कौन होता है? सबसे बिजी रेलवे स्टेशन जो है वो लखनऊ का रेलवे स्टेशन है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है रशिंग एरिया है, बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशन जो है लखनऊ है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे में सर्वप्रथम पर्यटन रेलगाड़ी कब, कहाँ और किस नाम से शुरू की गई थी? ठीक है, तो इसका आंसर है पैलेस ऑन व्हील्स उन्नीस सौ बयासी में की गई थी, और जो जगह है वो दिल्ली से जयपुर के बीच। ठीक है, आंसर इसका क्या है? पैलेस ऑन व्हील्स, ये गाड़ी का नाम है, सन है उन्नीस सौ बयासी, और कहाँ इस कहाँ की गई थी? तो इसका आंसर है दिल्ली से जयपुर के बीच। तो ये जो चालीस क्वेश्चन थे मैंने आपके सामने ये जो है आपको दिखाए हैं, वीडियो में आपके सामने प्रस्तुत किए हैं, और ये क्वेश्चन जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, मैं आपसे पहले भी कह चुका हूँ। और इसी तरीके के क्वेश्चन मैं आपको और लाता रहूँगा, जो कि आपके रेलवे के जितने भी एग्ज़ाम हैं, ठीक है, एन टी पी सी का हो गया आपका, एल पी का हो गया, ए एल पी का हो गया, और ग्रुप डी का जितने भी एग्ज़ाम हैं, तो ये सभी में बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इस जो क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं इन्हीं में से ज़्यादातर क्वेश्चन जो है रिपीट होते हैं, और कुछ क्वेश्चन जो नए आते हैं देखिए वो भी मैं आपको टॉपिक वाइज कराता रहूँगा। और जो हमारा डाटा जो है थोड़ा सा इकट्ठा करने में टाइम लगता है, तो एक दिन छोड़कर लगभग दूसरे दिन आपको वीडियो मिलती रहेगी। और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आप लोगों के लिए है और उसका आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और इससे पिछले जो मैंने पिछली वीडियो में जो मैंने कम, कमेंट में जो आपको कहा था इसका आंसर देने के लिए, जो क्वेश्चन मैंने आपको बताया था उसका आंसर जो है कई लोगों ने सही दिया है और उसका आंसर जो है मैं आपको बता दे रहा हूँ, उसका जो आंसर है वो है समझौता एक्सप्रेस या फिर जिसे थार एक्सप्रेस भी कहते हैं। तो आज का जो हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए होमवर्क के रूप में, और उसका आंसर आपको जो है कमेंट बॉक्स में देना है। और क्वेश्चन हमारा है कि भारत में सर्वाधिक प्लेटफार्म वाला रेलवे स्टेशन कौन सा है? भारत में वह कौन सा रेलवे स्टेशन है जहां पर सबसे ज़्यादा प्लेटफॉर्म हैं? ठीक है, तो इसका आंसर जो आपको है कमेंट बॉक्स में देना है ताकि आपको पता रहे कि आपका जो रेलवे का जो आपको सिलेबस है वो कहाँ तक कंप्लीट हुआ है। और आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको मिलती रहेंगी ऐसी ही दमदार वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।